खोलो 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 खोलो, धीरे धीरे खोलो। अरे बहुत सही यार, बहुत सही, बहुत सही। और एक बार बंद करो तो, धीरे से करना। तो ऐसे जाके ये, हाँ ये लॉक। अब खोलो खोलो खोलो। बहुत सही यार, बहुत एकदम सही, एकदम सही बन गया ये तो। हेलो दोस्तों, welcome to my new video. तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अपनी गाड़ी में सेंट्रल लॉक लग चुका है, मतलब जो ऑफ मैंने कर दिया था उसे मैंने लगा दिया है, ये देखो, ठीक है। तो इसमें जो मेरे को सेंट्रल लॉक ऑफ करना पड़ा था क्योंकि यहाँ पे जो देख रहे हो तार, अगर आप लोगों को दिख पा रहा होगा तो ये तार बहुत गंदे तरीके से वायरिंग हुआ है। तो इसी को हम लोग आज ठीक करने की कोशिश करेंगे थोड़ा। तो ये एक्सपेरिमेंटल वीडियो रहेगा अपना, क्योंकि ये परमानेंट इलाज नहीं है इसका, मतलब कि तार जो कट जाता है डोर के बीच में। अगर आप लोग को नहीं पता तो आप लोग पिछला वीडियो देख सकते हैं, मैंने उसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि मैंने किस कारण से सेंटर लॉक को इसका ऑफ कर दिया था। और ये देखो, ये <clears throat> telephone वाला वायर है, तो आज इसी को मैं इसमें फ़िट करने वाला हूँ। और क्योंकि ये थोड़ा सही रहता है, सही इन the sense मतलब थोड़ा नरम है, ये बीच में दबेगा भी तो ये कटेगा नहीं इतनी जल्दी जितना कि ये कट जाता है। तो आज हम लोग इसी को चेंज करेंगे और देखते हैं। ये वीडियो मैं तुरंत नहीं डालने वाला, मैं इसको डालूंगा जनवरी, आज है नवंबर 11, ठीक है, 2023। तो मैं इसको अगले साल कैरी करूँगा आगे देने का, अगर ये सस्टेन कर जाता है, ये जो है ये वायर चल जाता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि मेन दिक्कत क्या है। देखो ये वायर कैसे बाहर निकला हुआ है, और ये बाहर इसलिए भी निकाल दिया मैं क्योंकि ये ना मुड़ मुड़ के कट गया था, तो मेरे को फिर अलग से ये जोड़ के रखना पड़ा। तो आज हम इसमें क्या करेंगे, इसमें भी एक छोटा सा प्रॉब्लम है, अगर आप लोगों को दिख पा रहा होगा, ये वायर ना बहुत पतले हैं। अगर आप इस वायर को देखोगे ये काफ़ी मोटे हैं और ये काफ़ी पतले हैं। तो ये इसमें जो वोल्टेज जाता है, ठीक है, तो ये वाला वायर सह पाएगा, मतलब उठा पाएगा कि नहीं उठा पाएगा, उसमें भी थोड़ी दिक्कत है। पर अगर आप लोग ध्यान से देखें तो इसमें 4 वायर है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, 2 वायर एक के लिए दे दूँगा और 2 वायर जोड़ करके दूसरे वायर के लिए जोड़ दूँगा, जो कि इसमें। और ये सेम चीज़ मैं अगर इसमें सफल हो जाता है और सेंट्रल लॉक काम करने लगता है इस डोर का, मैं सारा चीज़ को अच्छे से बना दूंगा। दोस्तों सबसे पहले ये जो प्लास्टिक का कवर है इसको हटाना पड़ेगा, तो आप इसको तोड़ भी सकते हो, तो मैं तोड़ ही दूंगा इसको प्लस से।
<clears throat> ऐसे आप प्लस में दबा लें, उसके बाद इसको दबा दबा तोड़ दें, ठीक है। इसे छील भी लिया है और काट भी लिया है, ठीक है। वो मेरे को काटना ही पड़ा, वो उसको निकालना बहुत मुश्किल था, तो इसको मैंने काट लिया। और आप लोग अगर देख पा रहे होंगे तो बहुत ज़्यादा पतला तार है इसमें, बहुत ज़्यादा। हाँ, यहाँ पे दिख रहा है। तो ये देखो तार बहुत पतला है, तो इसीलिए हम लोग एक के लिए दो वायर यूज़ करेंगे, मतलब इन दोनों को मिला देंगे, इधर से भी मिला देंगे, तो रेड और वाइट को जोड़ देंगे, और ये वाला जो दो कलर दिख रहा है आप लोग को, इसको हम लोग एक साथ जोड़ देंगे, सेम इधर भी जोड़ देंगे। और चूँकि अगर आप यहाँ देखें, यहाँ तो सिर्फ दो ही तार है, एक ये वाला तार है, एक इसको कनेक्शन दे देंगे, और बीच में जो ये एरिया है जिसमें ये देख रहे हो, ये कट पट के, ये मुड़ मुड़ के कट कट के, तो ये बीच वाला एरिया में हम लोग यहाँ वाला एरिया को रखेंगे। तो देखते हैं कितना, पहला तो ये कि चल पा रहा है कि नहीं पा रहा है, क्योंकि ये थोड़े मोटे तार हैं तो ये वोल्टेज उठा पाएगा कि नहीं पाएगा, ये वाला तार वोल्टेज उठा पाएगा कि नहीं उठा पाएगा, तो ये चीज़ को हम लोग देखेंगे। इसमें पहले इसको कनेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद तो हमको ये डोर खोलना ही पड़ जाएगा लग रहा है, क्योंकि ये यहाँ से पूरा नहीं निकल रहा है और इसको मैं बीच में अभी फ़िलहाल काट भी नहीं सकता, क्योंकि मेरे को टेस्ट ही करना है। टेस्ट करने के लिए मेरे को खोलना ही पड़ेगा। तो खोलने के लिए बहुत नॉर्मल है, ये दो ठो स्क्रू है और यहाँ अंदर देख रहे हो एक स्क्रू है, और इसको निकालना है, और ये दोनों, ठीक है। तो इसको स्क्रू को निकाल लेता हूँ मैं। सबसे ज़्यादा कठिन चीज़ ये रहता है इसमें इसको खोलना। तो अगर आप लोग को मैं कैसे दिखाऊं, ठीक है, तो इसमें ना एक पिन होता है, यहाँ अंदर एक पिन होता है, उसको फंसा देख रहे हो, एक पिन है वो, तो वहाँ पर स्क्रू ड्राइवर फंसा करके, ऐसे फंसा करके आप लोग को ऐसे इधर घुमाना पड़ेगा, तो वो पिन निकल जाएगा, तब ये भी बाहर आ जाएगा। देखो ये ऐसे रहता है ये पिन, ये जो गड्ढा गड्ढा देख रहे हो ये और ये, तो इसमें ऐसे ये फंसे रहता है, तो इसको आपको स्क्रू ड्राइवर से धक्का देके ऐसे निकालना होता है, तब जाके ये हाथ में आएगा। और ये कुछ ऐसा रहता है यहाँ पे कंट्रोलर, देखो। तो दोस्तों मैंने इसे अभी फ़िलहाल ऐसे फंसा दिया है, जो कि जैसे ही मैं इसमें ऐसे करके दबा दूंगा तो ये लॉक हो जाएगा। मतलब ये जो वो देख रहे हो ना दांत, वो इसके अंदर लॉक हो जाता है यहाँ, ठीक है। तो इस टाइप से काम करता है। आपको जब हटाना है तो जब वो ऐसे लगे रहेगा तो आपको थोड़ा सा देखना है, फिर इसको ऐसे करके यहाँ ऐसे धक्का देना है और पिन निकल जाता है, ठीक है। यहाँ पे ऐसे करके धक्का दे देना है यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर से, उसके बाद ये निकल जाता है। तो अपना डोर पैड आराम से निकल जाएगा। यहाँ कुछ लॉक ही होते हैं, उसको आपको खींच के निकालना है।
तो जैसे आप वो लॉक खींच के निकालोगे, ऐसे एक स्क्रू ड्राइवर फंसा लो, ये ऐसे करके आपको सारे लॉक खींच लेने हैं। दोस्तों अपना ये जो है डोर पैड ये निकल गया है, तो अब इसको हम निकाल देंगे आराम से। यहाँ एक लॉक लगा हुआ है, इसको भी निकाल लेते हैं। तो ऐसे कुछ लॉक होता है, ठीक है। मतलब ये देख रहे हो, ये वाइट वाइट यही इसका लॉक है। और अपना सेंटर लॉक का गन जो है वो ये वाला है, और उसका जो वायरिंग गया हुआ है आपको दिखा दूँ, ये वाला है। तो इसी में हमको पहले टेस्ट करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पर है। तो दोस्तों अभी देखो ये वायर जो इधर से आ रहा है बॉडी से, ये कनेक्ट है इसमें, और ये ऐसे जा कर के यहाँ मोटर में है। तो बटन दबाते हैं,
लॉक कर, लॉक कर।
देखो ये लॉक है, ये देखो काम कर रहा है। तो मोटर अपनी अच्छे से काम कर रहा है। मतलब ये वाला वायर जो है अगर हम लोग इसको डबल जो मैं जोड़ा हूँ ऐसे करें तो एक काम कर जाएगा। तो एक अब हम वहाँ पे फिटिंग कर देते हैं इसको। यहाँ पे कट करेंगे, ये वायर को यहाँ से कट करेंगे और बीच में इसको फिट करेंगे। तो एक सिरा इधर देख रहे हो ये छेदा पे रहेगा और एक अंदर जाएगा।
और इधर और एक निकल गया, और एक और निकल रहा है।
हाँ, और एक निकल गया है, उधर का खुल रहा है क्योंकि ये सक्सेसफुल रहा अपना ये वायर। तो इसको मैं फिटिंग कर लेता हूँ। नॉर्मल है, देख जैसे कि दो दो वायर करके लिया हूँ क्योंकि अरे हाँ दो दो वायर करके लिया हूँ क्योंकि ये बहुत पतला वायर है और ये बहुत मोटा। तो वायर का थोड़ा ख्याल रखना कि वोल्टेज जो भी आता है झेल पाए, ऐसे वायर को लगाना है। तो दोस्तों मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है, यहाँ पर फंसा के रख दिया है और ये बहुत सही से काम भी करता है, ये देखो, ठीक है। तो अब इसको मैं अच्छे से पैक कर दे, पहले टेपिंग करना है इसको अच्छे से। ये जो भी खुला हुआ है तार है इसको टेपिंग करना है अच्छे से। और यहाँ देख रहे हो यहाँ पे छेदा है, यहाँ पे छेदा है देखो। तो इसके लिए मैं डैम्पिंग शीट ले आया हूँ, आप लोग डैम्पिंग शीट या कुछ भी यूज़ कर सकते हो। सेम उस वाले डोर में भी छेदा दे रखा था कंपनी फिटेड, लेकिन आगे वाले डोर में कोई छेद नहीं है। तो हाँ, तो इस टाइप से करना पड़ेगा अपने को। पहले इसको मैं सही से कर लेता हूँ। तो मैंने डैम्पिंग शीट उसको मैंने काट लिया है और इसको मैं यहाँ चिपकाऊँगा। उससे पहले मेरे को ये जो होल दिख रहा है इसमें से पाइप को निकाल लेना है। उसके बाद मैं इसको अच्छे से टेपिंग कर दूँगा, उसके बाद इसको चिपका दूँगा। और दोस्तों देखो मैंने डैम्पिंग शीट को अंदर घुसा दी है और अब मैं ये जो वायर है इसको कनेक्ट कर दूँगा, उसके बाद चिपका दूँगा और काम पूरा हो जाएगा। और ये जो भी खुला हुआ है ये इसको पैक करके ख़त्म। सेम उधर डोर और ये वाली डोर और ड्राइवर डोर सब तरफ कर देंगे। तो दोस्तों मैंने इसे अच्छे से टेप कर लिया है। अब इसको मैं अंदर ले जा रहा हूँ ऐसे करके, तो देख सकते हो ये अंदर जाएगा अभी। और ये जो है ना, ये पीछे का कागज़, इसको भी निकाल देंगे और चिपका देंगे डैम्पिंग को। बहुत बढ़िया से तो बन गया है और दिखने में भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है ना। तो अब इसको तो अंदर मैं छिपा ही दूंगा जो बाहर का निकला है। एक बार दरवाज़ा को बंद करके देखते हैं। बंद करो दरवाज़ा, बंद करो, बंद करो। तो काफ़ी अच्छे से अंदर ही दब गया है वो। खोलो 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 खोलो, धीरे धीरे खोलो। अरे बहुत सही यार, बहुत सही, बहुत सही। और एक बार बंद करो तो, धीरे से करना। तो ऐसे जाके ये, हाँ ये लॉक। अब खोलो खोलो खोलो। बहुत सही यार, बहुत एकदम सही, एकदम सही बन गया ये तो, उम्मीद से अच्छा बन गया। तो अब इस डोर को पैक कर देते हैं जो कि खुला है, और ये वायर को भी अच्छे से अंदर दबा देते हैं। उसके बाद ये अपना कंप्लीट हो जाएगा सारा जो है हो गया अपना। ये बहुत अच्छे से बन गया है। देखो ये टेलीफोन वायर, मैंने ये वाला डोर का पैड को बैठा दिया है। अब सारे जो भी इसकी चीज़ें हैं उसको मैं लगाऊंगा, जैसे कि ये वाला है तो इसको भी आप ऐसे करके करेंगे, इसको हल्का सा उठा लेंगे, पकड़ दो आप। तो आप इसको ऐसा करके ऐसे ऐसे करके बैठा लेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक नट होता है, उसको कस लेना है। तो दोस्तों ये है ये पिन है ना, ये पिन को आपको ऐसे लगा लेना है। उसके बाद कुछ नहीं करना है, आपको फिट करके इसको धक्का दे देना है। लेकिन उससे पहले आपको ये वाला चीज़ लगाना पड़ेगा बीच में, मतलब इसको ऐसे थोड़ा फंसा लो, जैसे कि ऐसे बीच में रख करके, ऐसे बीच में रख करके। अब इसको आप, अभी फंस गया है दोस्तों, इसको अब इसको दबा देना है एक बार, तो ये लॉक हो जाएगा। ये देखो अच्छे से अब ये काम कर रहा है। तो अभी मैं इस तरफ के ड्राइवर डोर पे आ गया हूँ, सॉरी ड्राइवर डोर के पीछे वाला डोर पे आ गया हूँ। तो ये देख सकते हो इसमें भी वही कच्चा वायरिंग है, कच्चा तो खैर ये भी है, ये वाला भी है। और यहाँ पर भी देखो छेद है, तो यहाँ पर भी अपने को डैम्पिंग वाला लगाना पड़ेगा। खैर वो तो लगाना ही है, प्लस एक खोल खाल के रखे थे इसको। और ये रहा अपना तार, तो अब हम इसको यहाँ पे फिट करेंगे। दोस्तों इधर का भी मैंने लगा दिया है, जो कि अच्छे से अभी तो काम कर रहा है। देखो और आप यहाँ देख सकते हो कि वायरिंग कैसा हुआ है, बहुत नीट एंड क्लीन। और मैं वहाँ पे दिखा चुका हूँ तो दोबारा नहीं दिखाऊंगा। तो ये सही है, वैसे तो दब जाता है, टूटने मतलब ऐसे नहीं मुड़ता है ये कभी भी, ये सिर्फ ऐसे हो जाएगा लेकिन ऐसे नहीं मुड़ेगा। अगर ऐसे मुड़ता है मतलब तार पूरा फुल ऐसे मुड़ता है तभी टूटता है, और ये उतना टूटने का चांस नहीं है। और ये काम भी कर रहा है, ये देखो, ये देखो, ठीक है। तो दोस्तों अभी हम ड्राइवर डोर की तरफ पहुंच गए हैं, जैसे कि देख सकते हो। और यहाँ पे थोड़ा अलग सीन है क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो, दिखाओ इधर, इधर कोई छेद नहीं है, जैसे कि पीछे वाले दरवाज़ों में छेद था, तो इसको आप यहीं से यहीं पार करना पड़ेगा। तो इसको तार दिखाओ, ये देखो, ये तार ऐसे करके ऐसे ही आएगा, यहाँ से ऐसे करके, तो इस टाइप का ये बाहर ही निकले रहेगा थोड़ा। तो देखते हैं इसको फिट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे भी दो तार है, लेकिन अभी मैं बताता हूँ, इधर देखा इधर। तो दोस्तों हुआ क्या, जब हम लोग ड्राइवर डोर साइड खोले तो वहाँ पे चार तार था। तो दिक्कत क्या हुआ, जैसा कि आपको पता है इसमें भी चार तार है लेकिन काफ़ी पतले हैं। तो हमने दो तारों को एक साथ मिला करके, सॉरी चार तारों को दो दो करके दो एक एक जोड़ी बना लिया है, ठीक है, ये देख सकते हो। तो यहाँ पे दो तार है तो हम यहाँ पर यूज़ कर लेंगे, लेकिन वहाँ के लिए हम लोगों को कुछ और देखना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत पतले तार हैं। अगर एक एक तार को पावर दिए तो उतना ज़्यादा मतलब कि काम ढंग से शायद ना कर पाए, क्योंकि ये तार की मोटाई देखो आप, है ना, और ये तार की मोटाई देखो, मतलब ये छोटे वाले, तो ये दो मिल के काम कर पा रहे हैं। तो वहाँ पे हम इसको नहीं डालेंगे फ़िलहाल, उसके लिए देखते हैं कुछ दूसरा वायरिंग। फ़िलहाल इसको हम यहाँ पे डाल सकते हैं, तो हम लोग इसको डालते हैं। तो दोस्तों हमने ये खोल दिया है, देख सकते हो। तो अब इसको मैं कट कर लेता हूँ यहाँ से, यहाँ आसपास से। पहले एक बार चेक कर लेते हैं, लॉक करके देखते हैं। तो ये लॉक हो रहा है, अनलॉक हो रहा है। वैसे तो ये तार ठीक ही है तो, लेकिन फिर भी से भी मैं इसको सोच रहा हूँ डाल ही दूँ। तो दोस्तों हमने इसे यहाँ फंसा दिया है और अभी इधर टेपिंग करेंगे। इसको मैं डालना भूल गया था बीच में, इसलिए फिर से खोलना पड़ गया मेरे को, अफसोस की बात है। तो इसको मैं लगा लेता हूँ अच्छे से, उसके बाद इसको यहाँ फंसा के यहाँ अंदर ऐसे। तो दोस्तों मैंने ये लगा दिया है जैसे कि देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे छेद ही कराना पड़ेगा, यही इसका इलाज है मेरे को जो लग रहा है। पीछे तरफ का तो अच्छे से बन गया। तो मैं ये वीडियो तब डालूँगा दोस्तों जब कम से कम 1.5-2 महीना मैं इसको देख लूँगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि ये सक्सेसफुल रहा 1.5-2 महीने तक, उसके बाद ही मैं डालूँगा। आज नवंबर है, नवंबर 11 तारीख है, तो इसको दिसंबर हम लोग 3-4 तारीख जो भी, सॉरी जनवरी नया साल पे 1 2 3 4 4 जो भी तारीख पे हम लोग ये वीडियो डाल देंगे। अगर ये वो वीडियो डाला और आप लोग देख रहे हो मतलब कि ये चीज़ काम कर गया है ठीक ठाक। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अगर अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब करना और कुछ अपडेट भी मिलेगा इसका। Thank you.